हनुमान चालिसा यानि भगवान राम के सबसे प्रिय भक्त श्री हनुमान जी की स्तुति में लिखी गई चालिस चौपाईयां हनुमान चालिसा हिंदु घरों में सबसे ज़ादा प्रचलित है और काफी लोग ऐसे हैं जो इसका पाठ रोज करते हैं धरिक मानेताओं के अनुसार ये माना जाता है कि हनुमान चालिसा का पाठ करने से भगवान हनुमान उनके सबी कष्ट तूर करतेते हैं लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि मन चाहे फल की प्राप्ति को पाने के लिए हनुमान 40 का पाठ कितने बार करना चाहिए अगर आप भी सभी भौतिक वादी चीजों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आपको हनुमान 40 का जब 100 बार करना चाहिए जो व्यक्ति आर्थिक रूप से कमजोर है और धन की वरिध्धी चाता है उन लोगों को हनुमान चालिसा का पाठ 21 बार करना चाहिए यह कार्य नियम से करने पर अवश्य ही धन की वरिध्धी होती है कुविड के दौरान हमने जाना है कि हमारा स्वास्थे हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है जो व्यक्ति निरोगी गाया की कामना करता है उसे नियम अनुसार 19 बार हनुमान चालिसा का जाप करना चाहिए जिससे बजरंग बली उनके स्वास्थे रूपी सभी संकटों को हर लेते हैं हनुमान चालिसा का साथ बार जाप करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है अगर आप अपने जीवन में एक साथ कई परिशानियों से परिशान है और हनुमान जी की विशेश क्रपा पाना चाते हैं तो सुभा के चार बजे साथ बार हनुमान चालिसा का पाठ करें मंगलवार और शनिवार को हनुमान चालिसा का एक बार जाप करने से हनुमान जी का अशिरवाद मिलता है और मंगल दोश साड़े साथी जैसे हर दोश का निवारन भी होता है जब कभी भी हम या हमारे आसपास भगवान हनुमान जी का नाम जाप होता है तो हमारे आसपास एक सकरात्मक आभा का निर्मान होता है जो हमारे जीवन में आने वाले नाकरात्मक प्रभावों को समाप्त करता है हनुमान जी की पूजा करते समय सिरी राम का स्मरण जरूर करें राम नाम का जाप या राम हनुमान का कोई भी राम भजन हनुमान जी को सबसे ज़ादा प्रभावित करता है इसलिए उन्हें जल्दी प्रसन करने के लिए शिरी राम नाम स्मरान जरूर करें